Bloody Sunday में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरा नाम है जय और आज मैं आपको डराने के लिए भूतों की बेहद ही खौफनाक और सच्ची कहानियां लेकर आया हूं, जिन्हें सुनने के बाद आपको यकीनन बहुत मजा आएगा। तो बस तैयार हो जाइए कुछ बेहद ही खौफनाक और सच्ची डरावनी कहानियों को सुनने के लिए। मेरा नाम जिग्नेश सिंह महाजन है। ये मेरे साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना है। पेशे से मैं एक कॉलेज स्टूडेंट हूँ। ये घटना मेरे साथ करीब तीन साल पहले घटी थी। जब कॉलेज की छुट्टियां हुई तो मैं वापस गांव लौट आया, लेकिन गांव में मुझे पता चला कि मेरे दोस्त मंदीक के ट्रैक्टर के नीचे आ जाने से मौत हो गई है। ये जानकर मुझे बड़ा दुख हुआ, क्योंकि मंदीक मेरा बहुत ही अच्छा दोस्त था जिसे मैं बहुत पसंद करता था। लेकिन अब भगवान की मर्जी के आगे मैं क्या कर सकता था। मगर फिर कुछ दिनों बाद जब मैं एक दिन भरी दोपहर को मंदीक के आम के बगीचे में आम खाने गया हुआ था, तो वहां मेरी नज़र मंदीक की कब्र पर पड़ी। दरअसल आम के बगीचे के पास ही एक ट्रैक्टर खेत में जुताई कर रहा था, जिसके नीचे आ जाने से मंदीक की लाश कई टुकड़ों में अलग हो गई थी। इसीलिए वहीं पर मंदीक के शरीर के टुकड़ों को दफना दिया गया था। खैर, फिर मैं मंदीक के आम के पेड़ पर चढ़ गया और आम तोड़कर खाने लगा। उस वक्त दोपहर की कड़ी धूप में वहां मेरे अलावा दूर दूर तक कोई भी नहीं था। अभी मैं आम तोड़कर खा ही रहा था कि तभी वो आम का पेड़ अचानक ही जोरों से हिलने लगा और अचानक ही मौसम में बदलाव होने लगा। इतनी गर्मी में भी एकदम से मुझे ठंड महसूस होने लगी। मैं बहुत घबरा गया, लेकिन तभी मुझे एक आवाज़ सुनाई दी, तुझे मेरी याद नहीं आती, मेरी मौत पर भी तू मुझसे मिलने नहीं आया और अब बिना मेरी इजाज़त के मेरे पेड़ पर चढ़ गया। इसका अंजाम बहुत ही भयानक होगा। वो सुनकर मैं हैरानी से इधर उधर देखने लगा, मगर मुझे वहां कोई दिखाई नहीं दिया। मैंने डरते हुए कहा कि कौन है, कौन है यहां पर? अभी मैं ये बोल ही रहा था कि तभी किसी अदृश्य शक्ति ने मेरी गर्दन पकड़ ली और एकदम से मेरा पूरा शरीर जकड़ने लगा। मैं बुरी तरह से कराहने लगा, लेकिन तभी उस अदृश्य चीज ने मुझे पेड़ से नीचे फेंक दिया। नीचे गिरते ही एक बड़ा सा बांस मेरे पेट को चीरता हुआ अंदर की तरफ घुस गया और तब जो मेरी मरणतौल चीख निकली उससे चारों तरफ खौफ फैल गया। अब मेरी सांसें ऊपर नीचे होने लगी थी और खून मेरे शरीर से बहे जा रहा था। तभी एक धूल का बवंडर वहां उठने लगा।
और मेरे देखते ही देखते उस बवंडर ने मेरे दोस्त मंदीक का रूप ले लिया, जो कि पूरी तरह से धूल से बना हुआ था। वो देखकर मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए और मैंने रोते हुए दबी आवाज में उससे कहा कि तू तो मेरा दोस्त है, फिर भी मेरी जान के पीछे क्यों पड़ा हुआ है? तो इस पर उसने कहा कि अगर तू वाकई मुझे दोस्त समझता तो मेरी मौत पर मुझसे मिलने जरूर आता। तुझे मालूम है कि मरने के बाद आत्मा को उसके करीबी अंतिम विदाई देते हैं, मगर तू नहीं आया, जबकि मैं तुझे हमेशा से अपना सबसे अच्छा दोस्त समझता था। जीते जी तो मैं तुझे नहीं समझ पाया, मगर मरने के बाद मैं तुझसे अपने एहसानों का बदला तेरी मौत लेकर पूरा करूंगा। वैसे उसके मुझ पर वाकई बहुत एहसान थे, लेकिन यह भी सच था कि जब भी उसे मेरी ज़रूरत थी तो मैंने हमेशा उसे नज़रअंदाज किया था। लेकिन वो इसका इतने भयानक तरीके से मुझसे बदला लेगा, ऐसा मैंने कभी सोचा भी नहीं था। अभी मैं उसकी रूह के सामने गिड़गिड़ा ही रहा था कि तभी मेरा शरीर जमीन से ऊपर उठने लगा। मैं जोर जोर से चीखने लगा, मगर वहां मेरी चीख पुकार सुनने वाला कोई भी मौजूद नहीं था। मैं धड़ाम से जमीन पर गिर पड़ा तो मंदीक की रूह मेरी तरफ बढ़ने लगी। अब तक मैं पूरी तरह से अधमरा हो चुका था, लेकिन मौत के सामने खौफ भी एक पेन किलर का काम करता था। इसीलिए ऐसी हालत में जहां मेरे लिए उठकर खड़ा होना भी मुमकिन नहीं था, तो वहीं मैं उठकर भागने लगा। मगर भागते हुए मंदिर की रूह भी मेरा पीछा करने लगी। उस वक्त जब मेरे पेट में एक बांस का टुकड़ा घुस चुका था, उस हालत में भी मैं किस दर्द को महसूस करते हुए भाग रहा था, शायद आप समझ सकते हैं। लेकिन तभी एक भयानक नज़ारा मेरे सामने आया। दरअसल वहीं दूर खड़ा एक ट्रैक्टर, जिस पर कोई भी मौजूद नहीं था, अचानक ही स्टार्ट होकर मेरी तरफ बढ़ने लगा। दरअसल वो ट्रैक्टर मंदीक अपनी खौफनाक शक्तियों से कंट्रोल कर रहा था। अब तो मुझे मेरी मौत दिखाई देने लगी थी। खेतों पर हाँफते हुए मैं बेतहाशा दौड़े जा रहा था, तो वहीं मेरे पीछे ट्रैक्टर पर सवार मंदीक की रूह बढ़ी चली आ रही थी। शायद वो मुझे भी अपनी ही जैसी मौत देने वाला था।
लेकिन तभी भागते हुए मुझे एक पीपल का पेड़ दिखाई दिया, जिसकी गांव वाले पूजा करने आते थे और उसी पेड़ के नीचे हनुमान जी की छोटी सी मूर्ति रखी हुई थी। मैं भागता हुआ उसी मूर्ति के पास पहुंच गया और हनुमान जी की मूर्ति को हाथ में उठाकर प्रभु से मेरी जान बचाने की गुहार लगाने लगा। लेकिन इसी बीच मंदीक की रूह भी वहां पहुंच गई, मगर हनुमान जी की मूर्ति को हाथ में लेते ही मेरा डर अब खत्म हो चुका था। मैं जोर जोर से हनुमान चालीसा पढ़ने लगा और ट्रैक्टर पर सवार मंदीक की रूह जो कि मेरी तरफ बढ़ रही थी, उसी की तरफ हाथ में बजरंगबली की मूर्ति लेकर बढ़ने लगा, जिस पर मूर्ति के संपर्क में आते ही वो ट्रैक्टर पीछे की तरफ हटने लगा और मंदीक की रूह बड़ी ही बुरी तरह से चीखने लगी। तभी हनुमान जी की मूर्ति से एक लाल रोशनी निकलने लगी, जो कि सीधा मंदीक की रूह को जलाने लगी। और फिर देखते ही देखते भगवान हनुमान जी ने अपनी शक्तियों से मंदीक की रूह का खात्मा कर दिया, जिस पर चारों तरफ एक काला धुआं फैल गया और अगले ही पल सब कुछ सामान्य हो गया। लेकिन अभी भी मैं एक बड़े दर्द से गुजर रहा था। दरअसल वो बांस जो कि मेरे पेट पर घुस चुका था, उससे असहनीय दर्द मुझे चीखने पर मजबूर कर रहा था। फिर मैंने हनुमान जी की मूर्ति को वहीं पीपल के पेड़ के नीचे रखा और उनके हाथ जोड़कर मेरी जान बचाने के लिए धन्यवाद कहा। फिर जैसे तैसे प्रभु की कृपा से मैं मेरे घर पहुंचा, जहां मेरी ऐसी हालत देखकर सभी परेशान हो गए और फौरन मुझे हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया, जहां तीन दिनों तक इलाज के बाद मुझे बेड रेस्ट करना पड़ा। और फिर जब मैं वहां से घर आया तो सभी ने मुझसे पूछा कि आखिर तेरी ऐसी हालत हुई कैसे, जिस पर मैंने सभी को पूरी बात बताई। तो मेरी बातें सुनकर घर वालों के भी होश फाख्ता हो गए। दोस्तों, इस घटना के बाद फिर कभी मेरा सामना ऐसी चीज़ों से तो नहीं हुआ, लेकिन आज भी जब मुझे ये घटना याद आती है तो मैं सहम जाता हूँ। उस दिन हनुमान जी की कृपा ही थी जो मेरी जान बच गई। इसीलिए मैं पूरी तरह से हनुमान जी की शक्तियों पर यकीन करता हूँ और उनकी रोजाना पूजा करता हूँ। अगर आप भी बजरंगबली बाबा की शक्तियों पर विश्वास करते हैं तो कमेंट में जय बजरंगबली लिखना मत भूलिएगा।
मेरा नाम रितेश झा है। ये मेरे साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना है, जो कि आज मैं आप सभी को बताने जा रहा हूँ। ये बात करीब तीन साल पहले की है। तो हुआ कुछ ऐसा कि तीन साल पहले मैं मेरे एक रिश्तेदार की मौत पर उसके घर जा रहा था, जो कि उसका घर मेरे घर से काफ़ी दूर दूसरे शहर में था, इसीलिए मुझे वहाँ सुबह तक पहुँचना भी था। तो मैंने रात दस बजे ही जब मुझे उसकी मौत के बारे में पता चला तो मैं फ़ौरन स्टेशन पहुँचा और वहाँ से ट्रेन लेकर उसके घर की तरफ निकल पड़ा। लेकिन आधे रास्ते पर ही ट्रेन ने दम तोड़ दिया और एक सुनसान रास्ते पर तकनीकी खराबी के चलते खड़ी हो गई। खैर, पहले तो मुझे लगा कि कुछ देर में ट्रेन ठीक होकर वापस रफ्तार पकड़ लेगी, लेकिन देखते ही देखते आधा और फिर एक घंटा बीत गया, लेकिन ट्रेन वैसे के वैसे ही वहां पर खड़ी हुई थी। मैं अपनी बर्थ पर खिड़की से चिपक कर बैठा हुआ था, लेकिन तभी मेरी खिड़की के बाहर एक शख्स न जाने कहां से आ गया, जिसने अपने चेहरे पर एक बेहद ही डरावना मास्क पहन रखा था। वो शख्स खिड़की से हाथ अंदर डालकर मुझे बाहर खींचने लगा, जिस पर मैं एकदम से सहम उठा और मैं उसे गुस्से से बोला कि ये क्या बदतमीजी है। मुझे लगा था कि शायद वो कोई चोर लुटेरा है, लेकिन तभी वो शख्स मुझे बाहर से ही गंदी गंदी गालियां देने लगा, जिस पर मेरा पारा ऊपर चढ़ने में भी देर नहीं लगी और मैं गुस्से से पैर पटकता हुआ अपनी बर्थ से उठा और ट्रेन से नीचे उतर गया, जहां वो शख्स अभी भी मुझे गालियां दिए जा रहा था। मैं गुस्से में आंखें लाल किए उस शख्स के करीब पहुंचा ही था कि तभी उस शख्स ने अपने चेहरे से वो मास्क बाहर निकाला तो उसका चेहरा मेरे सामने आ गया, जिसे देखकर मेरे पैरों के तले की जमीन खिसक गई और मैं चीखते हुए वहां से भागने को हुआ ही था कि तभी वो शख्स, जो कि कोई और नहीं बल्कि मेरे उसी रिश्तेदार की आत्मा थी जिसकी मौत पर मैं मातम मनाए जा रहा था, लेकिन अब वो रिश्तेदार का भूत बड़े ही भयानक रूप में मेरे सामने था और उसने एकदम से मेरी गर्दन पकड़ ली और मुझे घसीटता हुआ ट्रेन से दूर ले गया। उससे बचने के लिए मैं हाथ पैर किसी मछली की तरह फड़फड़ाने लगा, लेकिन मैंने मेरे उस रिश्तेदार के साथ पैसों का एक बड़ा घोटाला किया हुआ था, जिससे उसकी ज़िंदगी पूरी तरह से बर्बाद हो गई थी और इसी वजह से टेंशन में उसकी बेउम्र ही बिना वक्त के मौत हो गई थी।
शायद मेरी इसी दुष्टता का बदला लेने के लिए उसकी आत्मा मेरे ऊपर हावी हो चुकी थी। अब तो बुरी तरह से गिड़गिड़ाते हुए मैं उससे माफ़ी की भीख मांग रहा था, लेकिन वो रिश्तेदार का खौफनाक भूत मेरी जान के पीछे पड़ चुका था, क्योंकि वो मुझे घसीटते हुए एक ऐसी जगह पर ले गया जहां हर तरफ पानी भरा हुआ था। पानी की मौत सबसे खतरनाक मौतों में से होती है। ये सोचकर ही मेरा शरीर पसीने से तार तार होने लगा था। लेकिन तभी उस रिश्तेदार के भूत ने मेरा मुंह पानी के अंदर घुसा दिया और मैं सांस न आने से बुरी तरह से तड़पने लगा। लेकिन ठीक तभी एक भयानक आवाज पानी के अंदर से आने लगी और देखते ही देखते कई सारे जल पिशाच पानी से बाहर निकल आए, जिन्हें देख मैं तो थरथराने लगा और मेरी भयानक मौत की दिल दहला देने वाली कल्पना करने लगा। लेकिन तभी एक अजीब बात मैंने नोटिस की कि जैसे जैसे वो जल पिशाच मेरी तरफ बढ़ रहे थे तो वही मेरे रिश्तेदार की आत्मा का ध्यान मुझ पर से हट रहा था और उन जल पिशाचों को आता देख मेरे रिश्तेदार का भूत जोर जोर से गुर्राने लगा। ठीक जल पिशाच भी किसी अजीब आवाज में उसे जवाब देने लगे, जो कि मेरे समझ से बिल्कुल बाहर था। लेकिन तभी वो सैकड़ों जल पिशाच मेरे रिश्तेदार के भूत के ऊपर टूट पड़े और पानी के बीच भूत और पिशाच आपस में अट्टहास करने लगे। हालांकि मेरे रिश्तेदार का भूत बड़ा ही ताकतवर और खतरनाक था, लेकिन उन सैकड़ों जल पिशाचों के बीच वो कमजोर दिखाई पड़ रहा था। लेकिन मुझे कैसे भी करके अपनी जान बचानी थी और मैं तुरंत मौके का फायदा उठाकर पानी से बाहर निकल आया और वापस ट्रेन की तरफ भागने लगा। भागते हुए मैं अपने भगवान को याद करने लगा और मेरी गलतियों की माफी मांगते हुए बस आज मेरी जान बचाने की गुहार लगाने लगा। खैर, भगवान ने मेरी सुन ली और मैं ट्रेन में वापस पहुंचने में कामयाब हो गया। लेकिन अब मुझे गलती से भी उस रिश्तेदार के भूत के घर उसकी मौत पर मातम मनाने नहीं जाना था, क्योंकि अगर मैं वहां गया तो इस बात में कोई शक नहीं था कि फिर मेरे घर वाले मेरी मौत पर मातम मनाएंगे। लिहाजन मैंने ट्रेन के वहां से रवाना होते ही अगले स्टेशन पर उतर गया।
और वहां से वापसी की ट्रेन पकड़कर उल्टे पांव घर लौट आया, जिसके बाद फिर कभी मेरा सामना मेरे रिश्तेदार के भयानक भूत से तो नहीं हुआ। लेकिन आज भी जब मुझे वो रात मेरे साथ घटा ये वाकया याद आ जाता है तो मेरी रूह कांप उठती है। बस उस दिन मेरी किस्मत ने साथ दे दिया, वरना शायद मेरे साथ घटी इस घटना को Bloody Sunday चैनल के साथ शेयर करने के लिए मैं जिंदा नहीं होता। मेरे साथ घटी ये घटना बिल्कुल सच्ची है। मेरा नाम प्रतीक पाटिल है। ये मेरे और मेरे दोस्त सुधीर राणा के साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना है। ये बात आज से करीब नौ साल पहले की है। हालांकि मेरे साथ इस घटना को हुए वक्त तो काफ़ी हो चुका है, लेकिन आज भी इस घटना को याद करके मेरा दिल दहल जाता है और रूह कांप उठती है। दरअसल ये घटना मेरे साथ तब घटी जब मैं और मेरा दोस्त सुधीर घूमने के लिए मुंबई की एक पॉपुलर जगह पर गए हुए थे, लेकिन हमें वहाँ उतना मज़ा नहीं आया जितना कि उस जगह के बारे में लोग बढ़ा चढ़ाकर बोलते हैं। इसीलिए मैं उस जगह का नाम आपको नहीं बता रहा हूँ, लेकिन फिर भी हम पूरा दिन कई अलग-अलग जगहों पर गए जहाँ वाकई हमें बड़ा मज़ा आया। फिर रात करीब साढ़े नौ बजे हमने एक होटल में खाना खाया और वापस बाइक से लौटने लगे हमारे घर के लिए। लेकिन लौटते हुए मेरा दोस्त सुधीर, जो कि बाइक चला रहा था, उसे घर जाने की बड़ी जल्दी थी, इसीलिए कुछ दूर चलने के बाद उसने एक शॉर्टकट रास्ते पर बाइक को मोड़ लिया। वो रास्ता पूरी तरह से सुनसान और सन्नाटे से भरा हुआ था, लेकिन सन्नाटे को चीरती हमारी बाइक तेजी से आगे की तरफ बढ़ रही थी। लेकिन किसी खामोश रास्ते पर जहां आमतौर पर कोई आता जाता ना हो, वहां से जाने की भयानक सजा हमारे इंतजार में बैठी थी, जिसका पता मुझे कुछ ही देर में चलने लगा। दरअसल उस रास्ते पर कुछ दूर अंदर जाने के बाद मुझे चारों तरफ से कुछ खौफनाक आवाज़ें सुनाई देने लगी, जिन्हें सुनकर मैं तो बुरी तरह से घबराने लगा और मैंने डरते हुए थोड़ी दबी आवाज़ में सुधीर से बाइक और तेज चलाने को कहा, जिस पर हंसते हुए सुधीर ने कहा कि क्या यार, तू जंगल से आती आवाज़ों से डर रहा है। मेरे भाई, ये कोई भूत प्रेत नहीं, जंगल के कीड़े मकोड़ों की आवाज़ें हैं। और फिर तू तो शेर के साथ बैठा है, फिर भी डरता है।
अभी मेरा दोस्त बड़ी बड़ी डींगे हाँक ही रहा था कि तभी कुछ सफ़ेद साए जंगल से निकल हमारी बाइक का पीछा करने लगे। उन सफ़ेद आकृतियों को देखकर मेरे तो होश फाख्ता हो गए और मैंने चीखते हुए सुधीर को गाड़ी के साइड मिरर में एक नज़र डालने को कहा। और जब सुधीर ने बाइक के शीशे में उन सफ़ेद आकृतियों को पीछे आता हुआ देखा तो उसके भी रोंगटे खड़े हो गए और एक ही पल में उसका सारा जोश छूमंतर हो गया और वो बाइक को फुल स्पीड में भगाने लगा। लेकिन तभी एक भयानक औरत हमारी बाइक के सामने प्रकट हो गई और उसके सामने आते ही बाइक के पहिए अचानक ही जाम हो गए और टायर फट गए। साथ ही हम दोनों बाइक समेत रास्ते पर गिर पड़े, जिससे हमारा पूरा शरीर बुरी तरह से छिल गया और हमारी बड़ी बुरी दुर्दशा हो गई। रास्ते पर खून से लथपथ और कटे फटे कपड़ों के साथ अभी मैं कराह ही रहा था कि तभी मेरी नज़र उस भयानक औरत पर पड़ी, जो कि एकदम से हवा में उड़ते हुए मेरे और सुधीर के सामने आ गई और जोर जोर से शैतानी हंसी हंसने लगी। तभी गुस्से से कराहते हुए सुधीर उस औरत को गालियां बकने लगा, जिस पर वो औरत, जो कि एक डायन थी, बड़ी ही भयानक तरीके से अट्टहास करने लगी और उसने एक झटके से सुधीर की गर्दन दबोच ली और उसकी गर्दन पर अपने उंगली जितने लंबे दांत घुसाकर बेरहमी से उसका खून पीने लगी और उसके मांस को फाड़ने लगी। तब जब सुधीर को वो डायन बुरी तरह से नोच रही थी तो उसकी भयानक चीखें सुनकर मेरा कलेजा मुंह को आ चुका था और अब तो बस मुझे मेरी दर्दनाक मौत दिखाई देने लगी थी। तो वही सुधीर मुझे उसकी मदद के लिए बुलाने लगा, मगर इतना तो मैं समझ चुका था कि उस डायन के सामने मैं तो क्या, लोगों का झुंड भी कमजोर पड़ जाएगा। इसीलिए मैं इसी मौके की नजाकत को समझकर सरपट वहां से भागने लगा। लेकिन तभी भागते हुए मुझे सुधीर की बड़ी ही दर्दनाक चीख सुनाई दी। मैंने तिरछी नज़र से पीछे की तरफ देखा तो उस डायन ने सुधीर का सिर उसके धड़ से अलग कर दिया था और अब वो डायन उसका खून पी रही थी। जिंदगी में पहली दफा वो भयानक मंजर देखकर मेरे जैसे आदमी की उस वक्त क्या हालत रही होगी, ये आप सब अंदाजा भी नहीं लगा सकते। मैं तो बस भगवान से किसी तरह आज की रात मेरी जान बचाने की गुहार लगा रहा था, लेकिन तभी वो डायन मेरे पीछे आने लगी, जिसका पता मुझे उसकी हूं हूं की खौफनाक आवाज़ों से लग गया।
और जब मैंने भागते हुए तिरछी नज़र से पीछे की तरफ देखा तो वो डायन जिसके हाथ में सुधीर का कटा हुआ सर था, हवा में तैरते हुए मेरे पीछे आ रही थी। लेकिन मैं भी जान हथेली पर लेकर बुरी तरह से बेतहाशा भागने लगा। मौत का ऐसा तांडव मैंने कभी खुद के साथ बीतने का सपने में भी नहीं सोचा था। भागते भागते मेरे पैरों ने जवाब दे दिया था, लेकिन फिर तभी वो डायन बस मेरे करीब पहुंच चुकी थी। मगर अब वो वक्त आ चुका था जब मैं इस मुसीबत से निकलने वाला था। दरअसल भागते भागते मैं उस शॉर्टकट से निकलकर वापस हाईवे पर पहुंच चुका था, जहां के शोर शराबे और आती जाती सैकड़ों गाड़ियों के बीच उस डायन ने अपने उल्टे पैर वापस सुनसान रास्ते की तरफ ले लिए। लेकिन आज उसके लिए सुधीर की लाश उस सुनसान रास्ते पर मौजूद थी, जिसे उस डायन ने बेरहमी से मौत के घाट उतार दिया था। शायद इसीलिए उसने हाईवे पर पहुंचकर मेरा पीछा छोड़ दिया था, वरना उस भयानक रूह के लिए वो इंसानी चहल पहल और आती जाती गाड़ियां बच्चों का खिलौना मात्र थी। खैर, मैं बुरी तरह से हांफते हुए हाईवे के बीच आकर नीचे गिर पड़ा और मेरी सांसें ऊपर नीचे होने लगी। कुछ ही देर में हाईवे पर गाड़ियों का जाम लगने लगा और फिर कुछ नेक बंदों ने एम्बुलेंस को कॉल करके वहां बुला लिया। फिर एम्बुलेंस के आते ही मुझे स्ट्रेचर पर लिटाया गया, जहां स्ट्रेचर पर जाते तक मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया और मैं बेहोश हो गया। फिर जब मुझे होश आया तो मैं हॉस्पिटल पर एडमिटेड था और डॉक्टर ने बताया कि आपके घावों पर पट्टी कर दी गई है और आपकी कोहनी और घुटने पर कई टाके लगाने पड़े हैं। फिर डॉक्टर ने डेढ़ हफ्ते तक मुझे हॉस्पिटल में ही बेड रेस्ट करने को कहा, जहां करीब दो हफ्ते बाद मैं अपने घर पहुंचा। जब मेरे घर वालों ने मेरी ऐसी हालत देखी तो वो भी दंग रह गए और सभी के पूछने पर मैंने उन्हें सारी आप बीती विस्तार से बताई, जिसे सुनकर मेरे घर वालों के भी पैरों तले की जमीन निकल गई। दोस्तों, फिर कभी मेरा सामना उस डायन से तो नहीं हुआ, लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस घटना को मेरे साथ हुए नौ साल बीत चुके हैं, लेकिन आज भी जब मुझे ये घटना याद आती है तो मेरी रूह कांप उठती है और मैं बुरी तरह से सहम जाता हूँ।
मेरे साथ घटी ये घटना बिल्कुल सच्ची है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये कहानियाँ? मुझे उम्मीद है कि आपको ये कहानियाँ ज़रूर पसंद आई होंगी। ऐसी सच्ची डरावनी और बेहद ही खौफनाक कहानियाँ सुनने के लिए Bloody Sunday इस यूट्यूब चैनल को अभी Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट करना भूलिएगा मत, क्योंकि बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट करते के साथ ही जब भी मेरा नया एपिसोड आएगा तो उसका आपको notification मिल जाया करेगा। मैं मिलता हूं आपसे कुछ और सच्ची कहानियों के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।